Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम इस video में डिस्कस करने वाले हैं teaching aptitude से रिलेटेड इंपॉर्टेंट MCQ। तो ये जो video है ये सुपर इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें teaching aptitude के वो क्वेश्चंस लिए गए हैं जो ऑलरेडी एग्जाम्स में पूछे गए हैं। तो इससे आपको ये पता चलेगा किस तरीके के क्वेश्चन जो हैं teaching aptitude से पूछे जाते हैं। तो देख सकते हैं आप, ये छठा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन पूछा गया था जून 2019 के नेट के exam में। ठीक है, तो आ, ऐसी video अगर आपको पसंद आती हो तो video को लाइक ज़रूर करें और चैनल को subscribe नहीं किया तो ज़रूर कर लें, ताकि ऐसे ही चैनल को subscribe नहीं किया तो ज़रूर कर लें ताकि ऐसी ही वीडियोस आपको मिलते रहे। ठीक है, और अगर आप हमारी पहले की वीडियोस को देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है और ऊपर जो आई बटन है वहाँ पर भी आपको आ, हमारी सभी video की प्लेलिस्ट मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का video और क्वेश्चंस के आंसर पहले आपको गेस करने हैं कि कौन से क्वेश्चन का आंसर आपके अनुसार सही है और उसके बाद मैं इसके आंसर्स आपको बताऊंगा। तो पहला क्वेश्चन ये है कि शिक्षण में चर्चा पद्धति प्रभावशाली रूप से आयोजित करने के लिए निम्नलिखित शर्तों को पूरा होना चाहिए। ठीक है, कौन सी शर्तें हैं जो पूरी होनी चाहिए? तो देखें, विषय सरल होना चाहिए, ये गलत हो जाएगा। ठीक है, विषय चाहे जैसा हो। ठीक है, दूसरा कह रहा है कि विषय पहले से ही घोषित हो, ये सही है। ठीक है, चर्चा पद्धति में यही होता है कि जो टॉपिक होता है वो सबसे पहले बता दिया जाता है। दूसरा, विषय सामान्य रुचि का हो, ये भी सही है। एक से अधिक शिक्षक की उपलब्धता, ये गलत है। ठीक है, और पांचवा कह रहा है सहभागियों की भाषा में सहजता होनी चाहिए, बिल्कुल सही है। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा दूसरा, तीसरा और पांचवा। तो सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए जो है इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुल बुद्धि सिद्धांत का विकास किसने किया? ठीक है, बहुल बुद्धि सिद्धांत का विकास किसने किया? सही आंसर इसका option number D, Howard Gardner ने जो है इस सिद्धांत का विकास किया था, होवार्ड गार्डनर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रभावशाली शिक्षण व्यवहारों की सूची में से उन्हें चुनिए उन्हें चुनिए जिन्हें मुख्य व्यवहार कहा जाता है। ठीक है, तो ये जो है विकल्प इसके दे रखे हैं और ये कथन है, हमें बताना है इनमें से कौन सा सही है। ठीक है, कौन सा सही है, आप देख सकते हैं कथन पूरे बारीकी से।
ओके, तो देख लेते हैं। देखिए इसका सही जो आंसर है वो मैं पहले बता देता हूँ। इसका सही आंसर है option number, option number A इसका करेक्ट आंसर है। पहला, चौथा और पांचवा जो है कथन इसमें सही है। जैसे कि सभी विद्यार्थियों को प्रत्यक्ष, श्रव्य और मौखिक प्रदायगी और प्रस्तुतिकरण के विविध तरीके और कक्षा को कम से कम अस्त व्यस्त करते हुए दुर्व्यवहार को रोकना। ठीक है, तो सही हो गया हमारा पहला, चौथा और पांचवा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, option number A. Next question है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा समावेशी शिक्षण की अवधारणा की व्याख्या करता है? देखिए Teaching Aptitude और रिसर्च एप्टीट्यूड से जो आप क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनका लेवल जो है काफ़ी हाई होता है। अगर आपने एग्ज़ाम दिया होगा तो आपको ज़रूर जानते होंगे। दिन प्रतिदिन जो Teaching Aptitude और रिसर्च एप्टीट्यूड का टॉपिक है उससे बहुत ही टफ लेवल के क्वेश्चन जो है बनाए जाते हैं। तो अगर आप ऐसे क्वेश्चंस को करना चाहते हैं तो आपका कंसेप्ट अच्छे से क्लियर होना चाहिए। हर एक टॉपिक को जो है आपको बारीकी से पढ़ना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर नौ का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A, sorry option number D. Option number D, शिक्षक विभिन्न शिक्षक विभिन्न पृष्ठभूमियों के विद्यार्थियों को एक ही कक्षा में एक साथ सिखाता है। ठीक है, तो इसे हम कहते हैं क्या? समावेशी शिक्षण। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिगमकर्ता या अधिगमकर्ताओं को संवेगात्मक बुद्धि का सर्वोत्तम विवरण प्रस्तुत करता है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, पहला, चौथा और छठा, यानी कि दूस, दूसरे लोगों और स्वयं अपने संवेग को समझना और स्थिति के अनुरूप अपने संवेगों का समायोजन, और छठा है अन्य लोगों को जैसा वे हैं वैसा ही व्यवहार करना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के अनुसार किशोर विद्यार्थी विकास के किस चरण में होते हैं? किस चरण में होते हैं? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, औपचारिक सक्रियात्मक चरण में। ठीक है, औपचारिक संक्रियात्मक चरण में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे शिक्षण विधियां और उपागम दिए गए हैं, उनमें से कौन-कौन सा व्यष्टि सापेक्ष उपागम है? ठीक है, व्यष्टि सापेक्ष उपागम पूछा जा रहा है यहाँ पर।
सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, दूसरा, तीसरा और चौथा, यानी कि मॉड्यूलर उपागम, अभिक्रमित अधिगम और व्यष्टि सापेक्ष सिद्धांत। तो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अध्यापक के रूप में आपके द्वारा तैयार किए गए परीक्षण के मामले में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सही है। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यदि परीक्षण वैधता रखता है तो वह विश्वसनीय भी होगा। ठीक है, यदि परीक्षण वैधता रखता है तो वह विश्वसनीय भी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और ये थोड़ा सा ब्लर है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन टीम शिक्षण की अवधारणा को सर्वोत्तम रूप से व्याख्यायित करता है? तो इसका सही आंसर है जो ऑप्शन नंबर सी है, दो से अधिक अध्यापक अपनी विशेषता के अनुसार एक ही कक्षा में पढ़ाने की योजना बनाते और पढ़ाते हैं तो उसे हम कहते हैं टीम शिक्षण। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षण की प्रभावशीलता का निर्णय करने में निम्नलिखित में से किन बिंदुओं पर विचार किया जाता है? तो इसका सही आंसर जो है वो है ऑप्शन नंबर डी, दूसरा, तीसरा और चौथा, यानी कि शिक्षण उद्देश्य की प्राप्ति का स्तर और सीखने में विद्यार्थियों द्वारा लिया जाने वाला समय और शिक्षण में अध्यापक द्वारा प्रयोग में लाया जाने वाला संसाधन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अध्यापक विद्यार्थियों के अधिगम की कठिनाइयों को ज्ञात करना चाहता है, निम्नलिखित में से किस परीक्षण का उपयोग किया जा सकता है? सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी, नैदानिक परीक्षण। ठीक है, नैदानिक परीक्षण का। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दे रखा है। अब यहाँ पे दे रखा है शिक्षण की कुछ विधियाँ दे रखी हैं और विधि के महत्वपूर्ण पक्ष दिए गए हैं और हमें इसमें करना है मिलान। ठीक है, हमें करना है इसमें मिलान। ठीक है, तो चलिए करते हैं इसको। तो देखें, सहयोगात्मक विधि जो है ये संबंधित है ऑप्शन नंबर थ्री से। जब विद्यार्थी अधिगम कार्यकलाप के विभिन्न पहलुओं को साझा करता है, ठीक है, तो उसे हम कहते हैं सहयोगात्मक विधि। और जो सहकारी विधि होती है इसका संबंध है कि जब विद्यार्थी अधिगम में एक दूसरे की सहायता करता है तो उसे हम कहते हैं सहकारी विधि, ठीक है। और रचनात्मक विधि का संबंध जो है वो है जब विद्यार्थियों पर ज्ञान के सर्जन के रूप में जोर दिया जाता है तो हम कहते हैं इसे रचनात्मक विधि। और टीम शिक्षण, अभी मैंने आपको बताया था, शिक्षण में अध्यापकों की विशेषज्ञता का उपयोग किया जाता है, उसे हम कहते हैं टीम शिक्षण। तो सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी, तीसरा, चौथा, दूसरा और पहला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक जरूर कर देना, और पहले की वीडियोस को देखना चाहते हैं तो लिंक जो है वो ऊपर आई बटन पे दिया गया है, क्लिक करें और हमारी सारी वीडियोस को आप इजीली देख सकते हैं। क्वेश्चन ये है कि निर्माणात्मक मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो उसका सही आंसर जो है वो है option number B, option number B, विद्यार्थियों के अधिगम को बढ़ाना, ठीक है, विद्यार्थियों के अधिगम को बढ़ाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षक निम्नलिखित में से किस शिक्षण सहायक सामग्री का प्रयोग कक्षा में प्रत्यक्ष अंतक्रियात्मक युक्ति के रूप में कर सकता है? नीचे दिए गए कूट में से अपना उत्तर चुनिए। ठीक है, तो सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दूसरा, तीसरा और चौथा, यानी कि स्काइप, ऑन, ऑनलाइन चैट और टेली कॉन्फ्रेंसिंग। ठीक है, तो ये शिक्षण सहायक सामग्रियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्यार्थी केंद्रित कक्षा का प्रायोजन है, प्रायोजन है, तो उसका सही जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, व्यक्तिगत भिन्नता से निपटने के लिए। ठीक है, चलिए ये लास्ट क्वेश्चन है जो मैं आपको दे रहा हूँ, इसका आंसर आपको मुझे कमेंट में बताना है। ठीक है, आराम से आप इस क्वेश्चन को पढ़ सकते हैं और इसका आंसर आपको मुझे कमेंट में बता के देना है। देखते हैं कौन इसका आंसर देता है। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.